सभी को नमस्कार। हम चर्चा कर रहे हैं भारतीय समाज के सम्मुख जो चुनौतियाँ हैं, उन चुनौतियों के बारे में। जातिवाद के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। आज हम चर्चा करेंगे सांप्रदायिकता के बारे में। सांप्रदायिकता किसे कहते हैं, क्या अर्थ है इसका, और इसके लिए उत्तरदायी जो कारक हैं वो कौन-कौन से हैं, या सांप्रदायिक तनाव किस तरीके से समाज में फैल रहा है, इन सब बिंदुओं पर आज हम चर्चा करेंगे। सांप्रदायिकता एक रोग है और वह भी संक्रामक। भारत की एक अत्यंत ज्वलंत समस्या है सांप्रदायिकता। इसने राष्ट्रीय एकीकरण के मार्ग में एक बहुत बड़ी बाधा उपस्थित की है। हिंदुओं और मुसलमानों के बीच सामंजस्य की समस्या ने सांप्रदायिकता को जन्म दिया है। समय समय पर भारत में आक्रमणकारी के रूप में विभिन्न धर्म, प्रजाति और संस्कृतियों के लोग आते रहे। कई जो सांस्कृतिक समूह और धार्मिक समूह थे वो भारतीय समाज में सामंजस्य उन्होंने कर लिया और वो भारतीय समाज के साथ विलीन हो गए। लेकिन कुछ ऐसे समूह थे जिन्होंने अपना पृथक अस्तित्व बनाए रखा और समय-समय पर धार्मिक और सांस्कृतिक तनावों को जन्म दिया। इसके परिणाम स्वरूप अनेक स्थानों पर सांप्रदायिक दंगे हुए, जैसे अलीगढ़, रांची, मेरठ, कोलकाता, औरंगाबाद, मुरादाबाद, जलगांव, जमशेदपुर, गुजरात के <clears throat> जो दंगे हैं, ये सारे उदाहरण हैं जो सांप्रदायिक तनाव के हैं। सांप्रदायिकता के समान ही भारत में क्षेत्रवाद और भाषावाद की समस्याएँ भी हैं। ये तीनों ही समस्याएँ एक दूसरे से संबंधित हैं और एक दूसरे को उत्पन्न भी करती हैं। सांप्रदायिकता का जो अर्थ है, अलग-अलग समाजशास्त्रियों ने अपने अनुसार उसको परिभाषित किया है, समाज के अनुसार, समाज में जो परिस्थितियाँ हैं उन परिस्थितियों के अनुसार। रैंडम हाउस डिक्शनरी में लिखा है, सांप्रदायिकता अपने ही जातीय समूह के प्रति, न कि समग्र समाज के प्रति तीव्र निष्ठा की भावना है। श्री कृष्णदत्त भट्ट ने लिखा है, अपने धार्मिक संप्रदाय से भिन्न अन्य संप्रदाय या संप्रदायों के प्रति उदासीनता, उपेक्षा, घृणा, विरोध और आक्रमण की भावना सांप्रदायिकता है, जिसका आधार वह वास्तविकता या काल्पनिक भय की आशंका है कि उक्त संप्रदाय हमारे अपने संप्रदाय और संस्कृति को नष्ट कर देने या हमें जान-माल की क्षति पहुंचाने के लिए कटिबद्ध है।
इसी प्रकार से स्मिथ ने लिखा है, एक सांप्रदायिक व्यक्ति अथवा समूह वह है जो अपने धर्म या अपना जो धार्मिक या भाषा भाषी समूह को एक ऐसी पृथक राजनीतिक तथा सामाजिक इकाई के रूप में देखता है, जिसके हित अन्य समूहों से पृथक होते हैं और जो अक्सर उनके विरोधी भी हो सकते हैं। तो ये विभिन्न अर्थ दिए गए हैं सांप्रदायिकता के बारे में। सांप्रदायिकता की विशेषताओं पर हम चर्चा करें तो इसमें सबसे पहली विशेषता है, सांप्रदायिकता का संबंध धार्मिक समूहों से है। एक धर्म के व्यक्ति अपने को एक संप्रदाय से संबंधित मानते हैं, किंतु जहाँ एक धर्म में ही विभिन्न मत मतांतर हैं, वहाँ सांप्रदायिकता का संबंध एक धर्म में ही विभिन्न छोटे छोटे संप्रदायों से होता है। जैसे इस्लाम धर्म में शिया और सुन्नी और हिंदुओं में शैव, वैष्णव, कबीर, रैदास आदि अलग अलग धार्मिक संप्रदाय हैं। दूसरा है, सांप्रदायिकता में यह भाव विद्यमान होते हैं कि अपना ही धर्म श्रेष्ठ है, अपनी ही भाषा और अपनी ही संस्कृति श्रेष्ठ है। तीसरा, सांप्रदायिकता में अन्य धर्मों, भाषाओं एवं संस्कृतियों के प्रति घृणा, तिरस्कार एवं उपेक्षा के भाव पाए जाते हैं। ये विरोधी भाव ही सांप्रदायिक तनाव और संघर्ष को पैदा करते हैं। अगला है सांप्रदायिकता पारस्परिक स्नेह और सहयोग के स्थान पर सामाजिक एवं राजनीतिक अलगाव पैदा करती हैं। अगला है सांप्रदायिकता का आधार लोगों में उत्पन्न वह वास्तविक या काल्पनिक भय है कि अन्य धार्मिक समूह उनके संप्रदाय और संस्कृति को नष्ट कर देंगे और जान माल को क्षति पहुंचाएँगे। इस प्रकार जो विभिन्न विशेषताएँ हैं, उनको समझने के बाद में हम ये कह सकते हैं कि सांप्रदायिकता वह संकीर्ण मनोवृत्ति है जो एक वर्ग अथवा संप्रदाय के लोगों में अपने आर्थिक एवं राजनीतिक स्वार्थों की पूर्ति के लिए पाई जाती है और उसके परिणाम स्वरूप विभिन्न धार्मिक समूहों में तनाव एवं संघर्ष पैदा होते हैं। अब हम जानें कि सांप्रदायिक तनाव या जो ये उपद्रव होते हैं, इनके कौन कौन से कारण हैं। इसमें विभिन्न कारण बताए गए हैं।
जैसे गोवध, जब भी किसी गाय की हत्या की जाती है तो हिंदुओं में मुसलमानों के प्रति विद्रोह भड़क उठता है और दंगे शुरू हो जाते हैं, क्योंकि हिंदू गाय को आदर एवं सम्मान की दृष्टि से देखते हैं, उसके साथ उनका भावनात्मक लगाव होता है और वे उसे गौ माता के रूप में पूजते हैं। नेक्स्ट है, मस्जिद के सामने गाने और बजाने के कारण भी सांप्रदायिक दंगे हुए हैं, या फिर किसी हिंदू द्वारा होली के अवसर पर मुसलमान पर रंग छिड़क देने पर भी कई बार सांप्रदायिक दंगे होते हैं। इसके अलावा हिंदुओं के जुलूस पर पथराव करने अथवा मुसलमानों के धार्मिक जुलूस या मुहर्रम के समय पथराव की घटना के कारण भी सांप्रदायिक तनाव भड़क उठते हैं। अगला अगर हम देखें तो कुछ अराजक तत्व जो होते हैं, वो अराजक तत्व भी इस प्रकार के दंगे भड़काते हैं, क्योंकि दंगों के समय उन्हें लूटपाट करने या अपनी वासनाओं को तृप्त करने का अवसर मिलता है। संकीर्ण राजनीति, जातिवाद, भाषावाद, भाई भतीजावाद एवं पक्षपात, इन सब के कारण भी कई बार सांप्रदायिक दंगे हुए हैं। तो ये विभिन्न कारण हैं जो सांप्रदायिक दंगों के लिए उत्तरदायी हैं। अब हम चर्चा करेंगे सांप्रदायिकता के लिए जो उत्तरदायी कारक हैं उन पर। कौन कौन से कारक हैं जो सांप्रदायिक तनाव को समाज में जन्म देते हैं। इनमें सबसे पहला है ऐतिहासिक कारक। यह एक ऐतिहासिक सत्य है कि मुसलमान बाहर से आए हैं और भारत में अपने धर्म प्रचार के लिए तलवार एवं ज़ोर ज़बरदस्ती का सहारा लिया है। औरंगज़ेब तथा कई अन्य मुस्लिम शासकों ने लोगों को जबरन मुसलमान बनाया था। इस कारण से हिंदुओं के मन में उनके प्रति घृणा पैदा हुई। इतिहास भी इस बात का साक्षी है कि हिंदुओं और मुसलमानों में लंबे समय से संघर्ष करते रहे हैं और परस्पर अनेक पूर्वाग्रहों, भय और शंकाओं से ग्रस्त रहे हैं। मुस्लिम लीग की मांग ने भारत के दो टुकड़े हिंदुस्तान एवं पाकिस्तान कराए। भारत का खंडित होना आज भी कई लोगों को पसंद नहीं आया। विभाजन के समय दोनों ओर से होने वाले दंगों से हुई हानियों को कई लोग आज भी नहीं भुला पाए हैं। तो बहुत सारे ऐतिहासिक कारक इस चीज़, इस सांप्रदायिक दंगों के लिए उत्तरदायी हैं, जिनकी वजह से समय समय पर समाज में हमें सांप्रदायिक तनाव देखने को मिलता है। नेक्स्ट है मनोवैज्ञानिक कारक। हिंदू और मुसलमान दोनों में ही एक दूसरे के प्रति घृणा, द्वेष, प्रतिकार, विरोध एवं पृथक्करण के मनोभाव पाए जाते हैं। इस प्रकार की मनोवृत्ति प्राचीन समय से चली आ रही भ्रांतियों और पूर्वाग्रहों के कारण है।
ये जो पारस्परिक अविश्वास है, इसने सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया है और इसकी हानि अप्रत्यक्ष रूप से समाज को उठानी पड़ती है। नेक्स्ट है सांस्कृतिक भिन्नता। सांप्रदायिकता को जन्म देने में एक महत्वपूर्ण कारक हिंदुओं एवं मुसलमानों की सांस्कृतिक विभिन्नता है। दोनों में रहन सहन, खान पान, रीति रिवाज, पहनावा, धर्म, विचारधारा, इनमें बहुत अंतर है। मुसलमान मूर्ति पूजक नहीं हैं और हिंदू मूलतः एक विवाही हैं। तलाक एवं विधवा विवाह उनमें नहीं होता है और इसके विपरीत अगर हम मुस्लिम समाज में देखें तो मुस्लिम समाज में बहुविवाही, तलाक एवं विधवा पुनर्विवाह का उनमें प्रचलन है। यही नहीं, उनके जो राष्ट्रीय वीर हैं, देवी देवता हैं, उनमें भी भिन्नता पाई जाती है। ये जो सांस्कृतिक भेद है, ये मनमुटाव और तनाव पैदा करता है और परिणाम स्वरूप हमें समाज में सांप्रदायिक तनाव या सांप्रदायिक दंगे जो है वो देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है भौगोलिक कारक। भौगोलिक कारकों ने भी सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया है। भारत में अधिकांशतः निवास का प्रतिमान यह है कि एक ही धर्म, जाति एवं भाषा भाषी समूह एक ही भौगोलिक क्षेत्र में निवास करते हैं और इसके परिणाम स्वरूप उनमें हम समूह में तो सहयोग एवं आत्मीयता की भावना पाई जाती है, लेकिन जो बाह्य समूह होते हैं उनके प्रति घृणा, द्वेष और विरोध की भावना पाई जाती है। ये जो हम समूह की भावना है ये और बाह्य समूह के प्रति घृणा और द्वेष है, ये सांप्रदायिक तनावों को जन्म देता है। नेक्स्ट है धार्मिक असहिष्णुता। विश्व के सभी धर्मों के मूल सिद्धांतों में अनेक समानताएँ हैं, किंतु छोटे मोटे विभेद भी हैं। इन विभेदों के कारण ही एक धर्म को मानने वाले लोग अपने धर्म को दूसरों से श्रेष्ठ समझते हैं। धर्मगुरु, पादरी, पैगंबर, मौलवी अपने अनुयायियों को धार्मिक कट्टरता की शिक्षा देते हैं और दूसरे लोगों, दूसरे धर्म के जो लोग हैं उन धर्म के लोगों के प्रति सांप्रदायिक तनाव या अपने धर्म का प्रचार करना वे पुण्य का काम मानते हैं। इन धर्म गुरुओं को द्वारा गलत दिशा निर्देश करने के कारण भी कई बार हमें समाज में सांप्रदायिक तनाव देखने को मिले हैं। नेक्स्ट है राजनीतिक स्वार्थ। चुनाव में विजय प्राप्त करने एवं सत्ता हथियाने के लिए कई राजनीतिक दलों का गठन धार्मिक आधार पर किया जाता है। ये राजनीतिक दल विभिन्न जो चुनाव होते हैं उन चुनावों में अपने उम्मीदवार खड़े करते हैं और सांप्रदायिकता के आधार पर वोट भी मांगते हैं। उम्मीदवार का चयन करते समय भी इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि जहाँ जिस संप्रदाय के लोगों की बहुलता है वहाँ से उसी संप्रदाय का व्यक्ति चुनाव लड़े। मत प्राप्त करने एवं राजनीतिक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए जो ये राजनीतिक नेता हैं ये सांप्रदायिकता की आग भड़कवाते हैं।
नेक्स्ट है सांप्रदायिक संगठन। जैन, सिख, हिंदू और मुसलमान आदि जो अलग अलग संप्रदाय हैं, इन कई में, इन सभी में सांप्रदायिक संगठन पाए जाते हैं। ये सांप्रदायिक संगठन अपने अपने मतावलंबियों को संगठित करते हैं और वो दूसरों के प्रति उनको भड़काते हैं, जिससे समाज में संघर्ष और दंगे होते हैं। नेक्स्ट है असामाजिक तत्व एवं निहित स्वार्थ। सांप्रदायिकता को बढ़ावा देने में समाज विरोधी तत्व एवं निहित स्वार्थ वालों का भी महत्वपूर्ण हाथ होता है। समाज में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो तनाव एवं संघर्ष की स्थिति पैदा करते हैं, जिससे उन्हें लूटपाट करने एवं यौन व्यभिचार करने का अवसर प्राप्त होता है और वे अपने व्यक्तिगत झगड़ों का बदला भी ले लेते हैं। ये जो निहित स्वार्थ हैं, ये भी सांप्रदायिकता को समाज में बढ़ाते हैं। अगला है धर्मनिरपेक्षता का दुरुपयोग। भारतीय संविधान भारत को धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र घोषित करता है। इसका अर्थ है भारत में प्रत्येक धर्म एवं संप्रदाय को फलने फूलने एवं विकास के समान अवसर उपलब्ध होंगे। कोई भी धर्म राष्ट्र धर्म के रूप में स्वीकार नहीं है। राष्ट्र के लिए सभी धर्म समान हैं। धर्मनिरपेक्षता के मनमाने अर्थ का अनुचित लाभ उठाकर कई बार एक धार्मिक समूह ने दूसरे पर अपने आप को थोपने की कोशिश की, जिसके परिणाम स्वरूप हमें समाज में तनाव और संघर्ष देखने को मिलता है। नेक्स्ट है मन, जो विभिन्न कारण हैं, उन कारणों के बारे में हमने चर्चा की। ये सांप्रदायिकता के लिए उत्तरदायी कारक हैं। और आज के लिए जो हमने चर्चा की है, उसमें सांप्रदायिकता का अर्थ, सांप्रदायिकता की विशेषताएँ, सांप्रदायिक तनाव और उपद्रवों के कारण और सांप्रदायिकता के लिए जो उत्तरदायी कारक हैं, इन सब बिंदुओं पर हमने चर्चा की। आज की चर्चा में बस इतना ही। धन्यवाद।